नमस्कार दोस्तों, मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका सभी, आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ कि शिव को आखिर महादेव क्यों कहा जाता है। भगवान भोलेनाथ को कई नामों से जाना जाता है, जैसे शिव, शंकर, भोलेनाथ, नीलकंठ, कैलाशपति, दीनानाथ आदि। उनको कई उपाधियों और नामों से संबोधित किया जाता है और हर नाम के पीछे कोई ना कोई कहानी और चमत्कार है। इन्हीं नामों में से एक नाम है महादेव। हिंदू धर्म में शास्त्रों के अनुसार केवल शिव जी को ही महादेव के नाम से पुकारा जाता है, अन्य किसी देवता को इस नाम की संज्ञा नहीं दी गई है। शिव जी को महादेव क्यों कहा जाता है, इसका जवाब शिव पुराण में मिलता है। कहा जाता है कि शिव ही आदि है और अनंत है। इस सृष्टि के निर्माण से पहले भी शिव जी हैं, इस सृष्टि के खत्म हो जाने के बाद भी वे ही रहेंगे। इसका मतलब यही है, इस सृष्टि पर जो भी है वो शिव है। शिव धर्म, हिंदू धर्म के अनुसार त्रिदेव ब्रह्मा, विष्णु और महेश यह तीन मुख्य देवता हैं और यह त्रिदेव एक ही माने जाते हैं। वेद पुराण के अनुसार शिव जी से भगवान विष्णु की उत्पत्ति हुई है और भगवान विष्णु की नाभि से ब्रह्मा जी की उत्पत्ति हुई है। तत्पश्चात भगवान शिव की आज्ञा अनुसार ही ब्रह्मा जी ने इस संपूर्ण सृष्टि का निर्माण किया है और भगवान विष्णु इस ब्रह्मांड का पालन पोषण करते आए हैं। कहा जाता है इन त्रिदेवों में से महेश अर्थात शिव ही कलयुग के बाद इस सृष्टि का संहार करेंगे, ऐसा वेद और पुराणों में उल्लेखित है। अतः शिव जी ही महाशक्तिशाली है और संपूर्ण ब्रह्मांड उन्हीं के इशारे मात्र से चल रहा है। भगवान शिव के सम्मान नजरिए और भोलेपन से जुड़ी ऐसी कई पौराणिक कहानियां हैं जिन्हें जानकर शिव को मानने वालों की आस्था शिव के प्रति कई गुना और बढ़ जाती है। भोलेनाथ से जुड़ी ऐसी ही पौराणिक कथाओं को जानने के लिए आप हमसे जुड़े रहिए। अगर अभी तक दोस्तों आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ उसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों, हमारा आज का ये वीडियो सुनने के लिए आप सभी का अपने तहे दिल से मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ। Thank you.